So hello viewers, कैसे हो आप सब। मैं हूं प्रणव और आप देख रहे हो Harry Tech and Vlogs channel. So guys, welcome back to another video. और आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग अपने INSTAGRAM REELS को विद इन मिनट्स कर सकते हो वायरल। ठीक है गाइस, तो मान लो आपके पास है बहुत ही अच्छा कंटेंट। गाइस आपके पास बहुत अच्छा कंटेंट है, बहुत वायरल होने लायक कंटेंट है, लेकिन फिर भी आपका कंटेंट वायरल क्यों नहीं हो रहा है, आप लोग इस बात से परेशान हो। ठीक है, सो आज इस वीडियो में मैं उसका लाया हूँ वन स्टेप सॉल्यूशन जो कि आप लोगों की एक सौ दस परसेंट मदद करने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो गाइस फटाक से जाओ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हमारे दो सौ सब्सक्राइबर्स पूरे होने वाले हैं, तो फटाक से दो सौ सब्सक्राइबर्स पूरे करवा दो। तो गाइस सबसे पहले ट्रिक बताने से पहले या सेटिंग्स बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि गाइस जो ये हमारा वायरल होने का जो सेटअप रहता है उसमें जो सबसे फर्स्ट चीज़ मायने रखती है वो है हमारा अपलोडिंग टाइम। हम अपनी INSTAGRAM REELS को अपलोड कब कर रहे हैं। तो गाइस जैसे कि मैं जानता हूं या फिर और बड़े बड़े यूट्यूबर्स और बड़े बड़े इंस्टाग्रामर्स जानते हैं कि जो INSTAGRAM REELS को अपलोड करने का टाइम है वो ऐसा टाइम होना चाहिए जहाँ पे सब वेरिएबल हो, मतलब जो मोस्ट ऑफ the public आपकी INSTAGRAM पर एक्टिव रहे, ठीक है, या फिर एंगेज रहे आपकी REELS में। तो गाइस सबसे जो एडवाइस टाइम है आप लोगों के लिए वो है फोर पी एम से एट पी एम के बीच का, क्योंकि गाइस कोविड जो रीजन मतलब कोविड का जो समय है उसको अगर मैं असाइड रख दूं, लेकिन ऑल टाइम भी जो लोग होते हैं ऑफिशियल वर्क से, से अगर जब छुट्टी मिलती है ऑफिशियल वर्क से तो वो चार बजे के बाद बाकी सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे एक्टिव हो जाते हैं। तो गाइस यही समय होता है जिसमें आप लोग जाके उनको मतलब एंगेज कर सकते हो। तो गाइस सबसे पहली चीज़ जो मैंने आपको बताई जो कि मतलब मायने रखती है वो है अपलोड करने का टाइम। तो गाइस जो अपलोड करने का टाइम है वो होना चाहिए फोर पी एम से एट पी एम के बीच में। और बाकी की जो सेटिंग्स मैं आपको बताने वाला हूँ। So let's begin up with our video. और हाँ गाइस, अगर आप लोगों ने INSTAGRAM तक अभी तक फॉलो नहीं करा तो फटाक से जाकर INSTAGRAM पे फॉलो कर लेना। So let's begin up with our video.
So guys आपको अपने जो है INSTAGRAM के मतलब प्रोफाइल वाले सेक्शन में आ जाना है। उसके बाद में जो ऊपर राइट हैंड पे ये थ्री लाइंस आती हैं आपको यहाँ पे जाके क्लिक कर देना है, ठीक है। और क्लिक करने के बाद में सबसे नीचे देखो आपको सेटिंग्स नज़र आएगा, फिर आपको जाना है सेटिंग्स में, ठीक है। ये तो फर्स्ट स्टेप है जो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपको आ जाना है इसमें आपके अकाउंट में। देखिए एड्स के नीचे आपको अकाउंट दिख रहा है, आपको अकाउंट में आ जाना है। फोर्थ लास्ट आपका अकाउंट है, इसमें आपको अकाउंट में आ जाना है। और अकाउंट में आने के बाद आपको सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे ऐड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट करना है, क्योंकि गाइस जो प्रोफेशनल अकाउंट होता है उसको INSTAGRAM सबसे ज़्यादा मैं कहूँ या मतलब प्रमोट करता है। तो आपको यहाँ पे ऐड न्यू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आपको सब दिखाएगा कि इसमें क्या होता है। तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे इसको क्रिएट करना है, ठीक है। रीच मोर पीपल, देखिए create promotions on Instagram to help reach more people and build your community. मतलब ये भी आपको एक तरीके से हेल्प करेगा कि आप लोग और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर रीच कर सकें, ठीक है। आपको कंटिन्यू कर देना है। फिर get new contact options, add a contact button to your profile to make it easy for people to get in touch with you. ये तो आप करो ना करो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ये देखना है what best describes you, मतलब आप क्या हो या फिर आपके जो काम है उसको क्या चीज़ सबसे ज़्यादा अच्छे से डिस्क्राइब करती है, ठीक है। आप आर्टिस्ट हो, म्यूजिशियन हो, आपका ब्रांड है, आप ब्लॉगर हो, क्लोथिंग हो, ब्रांड मतलब ब्रांड हो, आप क्लोथिंग आपकी एक ब्रांड है क्लोथिंग की, आप एक कम्युनिटी हो या डिजिटल क्रिएटर हो, या फिर एजुकेशन से रिलेटेड आप हो, या एंटरप्रेन्योर हो, हेल्थ ब्यूटी से रिलेटेड आपके मतलब कोई प्रोडक्ट है, या फिर आप एक एडिटर हो, या फिर आप एक राइटर हो, या फिर आपने पर्सनल ब्लॉग्स बनाते हो। मतलब यहाँ पे बहुत सारे हो, आप गेमर हो, गेमर्स भी आ सकते हैं यहाँ पे यार, ठीक है। फिर grocery store, beauty, cosmetic, personal care, मतलब आप लोग अपने यहाँ पे जो आपका व्यापार है उसको भी आप लोग यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रमोट कर सकते हो। वीडियो क्रिएटर हो, shopping and retail photographer, grocery store. तो मैं यहाँ पे आ, मैं क्या सेलेक्ट करूँगा क्या सेलेक्ट करूँगा मैं डिजिटल क्रिएटर सेलेक्ट कर दूँगा, ठीक है। Digital creator, display creator label. अब आपको ये यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कैसे आती है, डिस्प्ले क्रिएट कैटेगरी लेबल। आपको अपना कैटेगरी लेबल डिस्प्ले करना है, तभी आप तक लोग रीच करेंगे, ठीक है। फिर डन पे कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना फ़ोन या ईमेल पा मतलब एंटर कर देना है, ठीक है गाइस। तो फ़ोन एंटर करने के बाद में ये आपको आपकी जो प्रोफाइल है या तो वहाँ रीडायरेक्ट कर देगा या फिर आपको अपने INSTAGRAM पे ही रीडायरेक्ट कर देगा, ठीक है। तो आप लोग अभी ऊपर में देखो जहाँ पे मेरा official underscore Pranav underscore Y T लिखा है सबसे ऊपर, उसके नीचे आपको एक चीज़ दिख रही होगी व्यू प्रोफेशनल डैशबोर्ड। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। सो गाइज यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको ये दिखा देगा कि आपका जो बिजनेस है वो कितना ज़्यादा रीच हुआ है, ठीक है। और आपके प्रमोशंस भी दिखा देगा। फिर यहाँ पे ब्रांडेड कंटेंट अप्रूवल्स, मतलब आपके लोगों को आपके आ, मतलब जो ब्रांड है उसको कितने कंटेंट से अप्रूवल मिल चुका है वो सब दिखा देगा, ठीक है। और बाकी ये लोग आपके जो मतलब क्या है वो देख सकते हो। तो गाइस ये तो था पहला स्टेप जो मैंने आपको बताया। अब आपका दूसरा स्टेप क्या है जिससे कि आप लोग अपनी INSTAGRAM REELS को रीच कर सकते हो। गाइस मैंने आपको बताया था कि आपको एक ऐसे टाइम पे अपलोड करना है जब बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक्टिव रहें INSTAGRAM पे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको जो बड़े बड़े मतलब बड़े बड़े क्या जो REELS वायरल हो चुके हैं उन वायरल REELS पर जाके अपना ट्वीट कर देना है। ट्वीट करो या फिर अपना हैशटैग लगा के कमेंट कर दो और वहाँ पे लोगों को बताओ कि आ जाओ मेरे मतलब जो भी है आप लोग अपना कमेंट डाल दो, ठीक है। उस पर हज़ारों कमेंट जरूर होंगे, लेकिन गाइस आपका कमेंट आने के बाद आपका जो रील है वो भी रीच करेगा, ठीक है। तो आपको एक बार फिर से थ्री डॉट पे क्लिक कर देना है, फिर से आपको एक बार सेटिंग्स पे जाना है और इस बार आपको अकाउंट पे ना जाके इस बार आपको टॉप फोर्थ पे प्राइवेसी नज़र आएगा। आपको इस प्राइवेसी पे क्लिक कर देना है और प्राइवेसी पे क्लिक करने के बाद आपको REELS का ऑप्शन नज़र आएगा।
ठीक है गाइस, REELS के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे ये रिमिक्स लिखा है ना, इनेबल रीमिक्सिंग, आपको ये रीमिक्सिंग जैसे कि मैं अभी बंद कर दूंगा तो बंद हो जाएगा, आपको यहाँ पे रीमिक्सिंग इनेबल कर देनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये है क्या। When you enable remixing anyone can create reels that play your video and their side by side. A remix creator can also download a video as a part of their remix. मतलब गाइस ये आपको या फिर किसी या मतलब आपको ही इनेबल करेगा, मतलब आपने कोई रील अपलोड करी, मान लो आपने कोई रील अपलोड करी, उसके बाद कोई भी बंदा आपकी रील का इस्तेमाल कर सकता है अगर आप इनेबल रीमिक्सिंग करते हो, या फिर आप भी किसी और की जो रील है उसको इनेबल कर सकते हो। ठीक है गाइस, तो ये है एक और स्टेप जिससे कि आपकी जो है रील मतलब रीच हो सकती है, या फिर कहूँ कि बहुत ज़्यादा वायरल हो सकती है। क्योंकि गाइस जब टिकटॉक मतलब मैं कहूँ टिकटॉक वायरल हुआ था जिस समय में, वहाँ पर भी लोगों ने इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करा था रीमिक्सिंग का, तभी वो लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर पहुँचे थे। अब गाइस जो हमारा लास्ट एंड सबसे बढ़िया स्टेप है ये रिकमेंड ऑन फेसबुक, आपको इसे भी ओपन कर देना है। क्योंकि गाइस इसे ओपन करने के बाद में आपके जो रील है वो फेसबुक में सबको शो होने लग जाएगा। जैसे आप लोग फेसबुक पे अगर वीडियो वाले सेक्शन पे जाओगे तो आपको वहाँ पे छोटे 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 वीडियो में जरूर नजर आएंगे। और वो वीडियो क्या होते हैं गाइस, वो वीडियो यही होते हैं। अगर आपका फेसबुक अकाउंट है तभी ऐसा पॉसिबल है, तो अगर आपका फेसबुक अकाउंट नहीं है तो आप फटाक से क्रिएट कर लो यार, ठीक है। और फिर इसे रिकमेंड ऑन फेसबुक कर देना। तो मैंने रिकमेंड ऑन फेसबुक कर दिया क्योंकि मेरा जो है फेसबुक से ही लॉगिन है। इसके बाद क्या होगा, आपकी जो रील आप डाल रहे हो वो INSTAGRAM के साथ साथ फेसबुक पर भी आना चालू हो जाएगी। सो गाइस हमारी इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ इतना ही था। होप आपको समझ में आया हो कि आप लोग अपनी REELS को कैसे वायरल कर सकते हो। गाइस अगर आप लोगों ने अब तक INSTAGRAM पे फॉलो नहीं मारा तो जाओ फॉलो मार दो यार, ठीक है। और अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो गाइस प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दो और हमारे टू हंड्रेड सब्सक्राइबर करने में हेल्प करो। So that's all for this video, we will meet in next video. तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।